इन इंडिया के इस मंच पर आप सबका हार्दिक अभिनंदन, आभार। मैं आभारी हूँ भाई डॉक्टर सोमू सिंह का, जिन्होंने मुझे अपने प्रिय विषय पर अपने भोगे हुए यथार्थ को आपके समक्ष प्रस्तुत करने का मौका दिया, आपसे रूबरू होने का मौका दिया। अपनी चर्चा मैं जिस विषय पर आपके साथ करने जा रहा हूँ, वहाँ मैं पहले यह बता दूँ कि मैं सिर्फ संदर्भ के रूप में हिंदी का प्रयोग यदि करता हूँ, हिंदी भाषा का, इसका अर्थ यह कतई नहीं है कि मैं भारत की अन्य भाषाओं का सम्मान नहीं करता या माध्यम भाषा के रूप में उन्हें देखने का हिमायती नहीं हूँ। लेकिन चर्चा की सुविधा और सहूलियत के लिए मैं हिंदी का भाषा और उसके माध्यम रूप का प्रयोग करूँगा और उसमें चलने वाली जो घटनाएं प्रघटनाएं हैं उनके साथ आपके साथ विमर्श को आगे बढ़ाऊंगा। इधर की कई चर्चाओं में भाषा और शिक्षा को लेके मैं जिन बातों को कहता रहा हूं या कह चुका हूं, संभव है कि उसमें उन तथ्यों को की एक बार पुनरावृत्ति आपको लगे जिन्हें आपसे मैंने पहले भी साझा किया है। इसके लिए मुझे माफ़ करेंगे, क्योंकि अपनी बात की स्पष्टता और उसे आगे बढ़ाने के लिए मुझे उन संदर्भों की आवश्यकता आज भी पड़ेगी। मैं आज आपसे जिस विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ वह शिक्षा की माध्यम भाषा है। शिक्षा की माध्यम भाषा का अभिप्राय वह भाषा है जो भाषा का शास्त्रीय पक्ष है। साहित्यिक पक्ष के साथ हम उस भाषा के साहित्य का या एक विषय के रूप में उसका अध्ययन अध्यापन करते हैं, लेकिन उसके शास्त्रीय पक्ष के साथ हम जब विविध विषयों की पढ़ाई का माध्यम या लिखने पढ़ने का माध्यम उसे निर्धारित करते हैं, तब हम उसे माध्यम भाषा मानते हैं। इसी रूप में मैं अपनी इस चर्चा में माध्यम भाषा को रखूँगा। भारत जैसे बहुभाषिक देश में जहाँ पांच भाषा परिवारों की भाषाएं बोली जाती हैं, यदि वर्ष उन्नीस सौ इकसठ के की जनसंख्या की तालिका को हम देखें तो लगभग सोलह सौ इक्कीस भाषाएं तब अस्तित्व में यहाँ थीं। इतने विविध भाषा भाषी समाज में निश्चित ही किसी एक भाषा को माध्यम भाषा बनाने की कोशिश मुझे लगता है कि बहुत सफलता की ओर हमें अग्रसर नहीं करेगी। लेकिन आज हम जहां बैठे हैं उस संदर्भ को यदि ध्यान में रखें तो मुझे लगता है कि यह संभव होने लगा है और किस रूप में हुआ है इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। तो मैं अपनी बात यहाँ से शुरू करता हूँ कि यह जो बहुभाषिक देश है हमारा, यहाँ वैदिक शिक्षा संस्कृत में, बौद्ध शिक्षा पाली में, जैन शिक्षा प्राकृत में, संगम शिक्षा तमिल में और मध्यकाल की जो शिक्षा व्यवस्था थी वह अरबी और फारसी में आई। जैसे ही हम माध्यम भाषा की बात करते हैं, हम सिर्फ भाषा की बात के मौखिक स्वरूप की बात नहीं करते, बल्कि भाषा के लिखित स्वरूप की भी बात करते हैं। इसलिए लिपियों का प्रश्न भी, जिस लिपि में वह व्यक्त की जाएगी वह भाषा, शिक्षा की लिपि भी वही होगी। इसलिए लिपियों का जो भेद है उसे भी ध्यान में रखना चाहिए। और मैं ये कह सकता हूँ कि भारत में विभिन्न भाषाओं के साथ विभिन्न लिपियाँ भी अस्तित्व में रही हैं और वो कभी न कभी शिक्षा का माध्यम थी। जो देशज भा, भाषाएं हमारी रही हैं विविध प्रदेशों की, यदि हमने कोई शास्त्रीय विषय का अध्ययन अध्यापन किया भी तो निश्चित तौर पर उनको समझ में आने के लिए या समझाने के लिए जिन माध्यमों का, जिस भाषा का जिस भाषा का प्रयोग किया गया वह निश्चित तौर पर वहाँ की स्थानीय भाषाएं थीं, क्योंकि जो शास्त्रीय विषय थे उनकी हम समझ बना सकें इसलिए हमने स्थानीय भाषाओं का उस स्थान विशेष की भाषा का प्रयोग किया। इसके दो बड़े तथ्य हमारे सामने हैं। हम सब जानते हैं कि यूरोपीय कंपनियों का आना पुर्तगीज या पुर्तगाल के लोगों के साथ शुरू हुआ, डच आए, फ्रांसीसी आए, फिर ब्रिटिश आए, अंग्रेज आए। इन सब ने यहाँ आकर जो महसूस किया उसके कुछ कुछ चिन्ह निश्चित तौर पर भारत की भाषा परंपरा में दिखाई देते हैं। जैसे एक पहला उदाहरण मैं आपको जो दे रहा हूँ वह डच ईस्ट इंडिया कंपनी का है, जिसके एक कर्मचारी ने डच कंपनी में काम करने वाले लोगों को स्थानीय भाषा सीखने के लिए एक व्याकरण की किताब लिखी, एक मतलब भाषा सीखने वाली किताब लिखी जो मूलतः व्याकरण की किताब थी और उसका नाम उन्होंने हिंदुस्तानी ग्रामर रखा। यह किताब उन्नीस सोलह सौ पंचानवे से संतानवे के बीच में लिखी गई, जैसा डॉक्टर सुनीति कुमार चाटुर्ज्या हमें बताते हैं। इस व्याकरण की पुस्तक में उन्होंने दो लिपियों का बहुत साफ साफ वर्णन किया है। एक वह लिपि जिसे नागराक्षर कहते थे और उनका कहना है कि काशी के विद्यालयों में इस अक्षर का, इस लिपि का उपयोग होता था। दूसरी तरफ उन्होंने एक अक्षर नागरी का भी जिक्र किया है, लेकिन क्षेत्र नहीं बताया है कि यह किस क्षेत्र में इस लिपि का प्रयोग होता था। आगे चलकर ब्रिटिश कंपनी से जुड़े फादर बेंजामिन सुल्जे ने 1744 में ग्रामेटिका हिंदुस्तानिका लिखी और उसमें उन्होंने देवनागरी लिपि का जिक्र किया है।
जब हम 19वीं सदी में प्रवेश करते हैं, इसके ठीक पहले तक एक तरह से जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने भारत में शिक्षा और धर्म के मामले में अहस्तक्षेप की नीति बना रखी थी। लेकिन जो मिशनरीज आए थे साथ में, उन्होंने मिशनरीज संस्थाओं का या उनके माध्यम से स्कूलों की स्थापना की। प्रारंभिक, ऐसे प्रारंभिक विद्यालयों की जो खबर भारतीय शिक्षा के इतिहास से हम तक पहुंचती है, वह बताती है कि उन्होंने अंग्रेजी भाषा की पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था तो की, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने वहाँ की स्थानीय भाषा को शुरू के दिनों में माध्यम भाषा बनाए रखा। अंग्रेज़ों को यह आवश्यकता थी कि वो यहाँ के कानून, यहाँ के रीति रिवाजों को जानें। इसके लिए उन्होंने अलग अलग अपने हित के लिए एक तरह से कलकत्ता मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना की, जिसमें वो इन दो अलग अलग धर्मों में बढ़ते जाने वाले जीवन संबंधी नियमों का अध्ययन कर सकें, ताकि न्यायिक कार्य में उन्हें थोड़ी मदद मिले। लेकिन 1800 तक ईस्वी में तक आते आते जब फोर्ट विलियम कॉलेज बनता है, वहाँ से अंग्रेज़ों की वो नीति बहुत साफ साफ दिखाई देने लगती है, जब वो भारत को भाषा और लिपि के आधार पर भी दो अलग अलग समुदाय में बांटने की कोशिश शुरू करते हैं। यह कोशिश गिलक्राइस्ट की भी है और बाद के अन्य लोगों की भी है कि भारत में भाषा, ध्यान रखेंगे कि यह 1813 के चार्टर के आने के पहले का समय है। 1804 में लल्लू लाल जी हिंदी कवायद लिख चुके हैं, लेकिन वहाँ से कहीं ना कहीं भाषा को फिर धर्म के साथ जोड़कर देखने की जो एक प्रवृत्ति अंग्रेज़ों की थी वो दिखाई देने लगती है। अंग्रेज़ जब यहाँ शासन संभाल रहे थे तो यह बताने की आवश्यकता नहीं है कि भारत की तमाम देशज भाषाओं के साथ फारसी राजकाज की भाषा थी और राजकाज उसी में, उसी भाषा में और उसी लिपि में एक तरह से संचालित हो रहा था। लेकिन जो जनसंवाद था, जो जनपक्ष था, जो या एक तरह से जन करवाइयाँ थी, वो हमारी स्थानीय भाषाओं में, उन लोक भाषाओं में हो चल रही थी जो तब के जनमानस में प्रचलित थी। इन भाषाओं की अपनी लिपि भी थी, अलग अलग लिपियां थीं। आप सब जानते हैं कि उत्तर भारत की कई भाषाएं प्रारंभ के दिनों में कैथी में लिखी जाती थीं और कैथी लिपि कचहरी की भी भाषा अंग्रेज़ों के समय में बनी। यह बाद का सिलसिला है। मैं जो आपसे विनती या निवेदन कर रहा हूँ, उसे उससे आगे बढ़ाने के लिए, उससे आगे चलने के लिए कुछ ऐसे संदर्भों की ओर हमें ध्यान देना होगा जो हमार हमारे हमारी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और इसमें निश्चित तौर पर हम हिंदी के उन अनुभवों को भी समेटेंगे जहाँ से माध्यम के रूप में और भाषा के रूप में हिंदी की स्थिति और अंग्रेजी की स्थिति दिखाई देती है। 1813 के चार्टर के साथ ये तय होता है कि एक लाख की राशि किसे दी जाएगी। प्राच्य पाश्चात्य विवाद शुरू होता है। आप सब जानते हैं कि इस विवाद में माध्यम भाषा का प्रश्न भी जुड़ा हुआ था। तब कंपनी के तीन अलग अलग पक्ष थे। एक पक्ष ऐसा था जो कह रहा था कि प्राच्य भाषाएं यानी संस्कृत, अरबी, फारसी माध्यम भाषा हो और इसमें जो साहित्य उपलब्ध है उसे पढ़ाया जाए। जो पाश्चात्य विद्वान थे या पाश्चात्य विद्या के पक्षधर थे, उन लोगों ने कहा कि जो कुछ भी पश्चिम में उपलब्ध है उसे ही यहाँ पढ़ाया जाए और उसकी माध्यम भाषा अंग्रेजी हो। एक ऐसा भी स्वर कहीं कहीं सुनाई या दिखाई देता है जो बहुत अपुष्ट है और जो बहुत तीव्र स्वर नहीं है। ईस्ट इंडिया कंपनी के भीतर भी कर्मियों का या इस विवाद में शामिल होने वाले लोगों में लोगों का एक छोटा सा समूह ऐसा भी था जो यह कह रहा था कि देश में ये भाषाएं तो चलें, लेकिन जो स्थानीय भाषाएं हैं उनको भी हम शिक्षा का माध्यम भाषा हमें बनाए रखना चाहिए, जिनका स्वर शायद नहीं सुना गया। इसकी अनुगूंज हमको इसके ठीक पहले जहाँ से ये विवाद शुरू होता है वहाँ देखने को मिल सकती है कि इन तमाम भाषाओं को जो भाषा भेद के नाम पर जानी गई या बांटी गई, उनकी शुरुआत होती है। मैं व्यक्तिगत रूप से यह मानता हूँ कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना के साथ साथ यह बीज एक तरह से यहाँ डाल दिया गया था, जो आगे आकर और तीखा होता है। 1813 के बाद हमारे यहाँ के लोगों ने भी यह मांग शुरू कर दी कि हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है, हम जिस तरह की शिक्षा व्यवस्था चाहते हैं उसकी उसका माध्यम निश्चित तौर पर अंग्रेजी होनी चाहिए और जो यूरोपीय ज्ञान विज्ञान है उसे ही पढ़ाया जाना चाहिए। जो देशज ज्ञान है इसे बांटने की और इसे प्रचलन में रखने की अब आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे पास एक विकल्प आ गया है। ये ठीक बात है कि उस समय इनका विरोध भी पर्याप्त रूप से और हो रहा था और शायद यही कारण है कि जब डेविड हेयर अंग्रेजी माध्यम का एक स्कूल जिसमें उन्होंने कहा कि हम अपने यहाँ अन्य प्राच्य भाषाओं को भी रखेंगे, उसकी स्थापना की चर्चा कर रहे थे और राजा राममोहन राय जी उनके साथ संलग्न थे, तब स्थानीय लोगों ने विरोध किया और इस विरोध के फलस्वरूप राजा राममोहन राय जी को अपना पक्ष वापस लेना पड़ा और वो इस मुहिम में शामिल नहीं रहे। बावजूद इसके 20 जनवरी 1817 को इस विद्यालय की स्थापना होती है, 20 बच्चों के साथ इसकी शुरुआत होती है। आज का जो भारतीय शिक्षा का स्वरूप है और जिसमें हम आगे माध्यम भाषा की पड़ताल में अपने आप को रखेंगे, उसकी, उसके बीज इस संस्थान में देखे जा सकते हैं, जिसे ए हेवल ने माना है, जो ब्रिटिश इतिहास भारतीय शिक्षा के विकास को ब्रिटिश इंडिया में देख रहे थे। उन्होंने माना है कि इस स्कूल ने यूरोपीय ज्ञान विज्ञान और अंग्रेजी के लिए वो दरवाजे खोले जो भारत के आने वाले भविष्य का संकेतक है। 1835 में मैकाले का आना और फिर प्राच्य पाश्चात्य विवाद को एक तरह से थाम लेना, फिर अठारह सौ उनचालीस में ऑकलैंड का आना, डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थियरी निस्यंदन के सिद्धांत को आगे बढ़ाना, अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच का आना। इसके पहले जो एक महत्वपूर्ण घटना है जो आमतौर पर हम भारतीय शिक्षा के इतिहास के जो पढ़ने पढ़ाने वाले हैं वो भूल जाते हैं, वो यह था कि 1835 का जो मैकाले मिनट था और जो विलियम बेंटिक ने जिसे मान लिया था, उसके बाद सीधे हस्तक्षेप की जो नीति पड़ी उसका प्रभाव क्या हुआ। प्रभाव ये पड़ा कि आज का जो उत्तर प्रदेश है, जो पश्चिमोत्तर प्रांत तब कहा जाता था, जहाँ के कुछ उदाहरण उपलब्ध हैं, वहाँ 1844 में बच्चों की शिक्षा के लिए एक क्यूरेटर पद की बनाया गया और एक क्यूरेटर की नियुक्ति की गई। क्यूरेटर का काम यह था कि वह स्थानीय भाषाओं में उपलब्ध ज्ञान विज्ञान की सामग्रियों का संकलन करे और तब यह तय किया जाएगा कि ये सामग्री किस रूप में जाएगी। यह वह कालखंड है जब शिव प्रसाद सितारे हिंद और सर सैयद अहमद खां इस बात के लिए तैयार हैं कि चलिए सामग्री तो एक रखी जाए, लेकिन लिपि अलग-अलग होगी, लिपि देवनागरी होगी और फारसी होगी। हम सामग्री एक जैसी रख सकते हैं और एक तरह से यह एका बन भी चुका था। आप शिव प्रसाद सितारे हिंद और सर सैयद अहमद खां के इस साझे को या एक तरह के समझौते को भारत में जो आगे आने वाले दिन थे जिसमें हिंदुस्तानी की चर्चा चली, महात्मा गांधी जिसके समर्थन में थे, उसका, उसके बीज यहाँ आप दिखाई देते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास में इस चर्चा को विस्तार दिया गया है कि किस तरह से एक सहायक भाषा, एक साथ की भाषा लिपि के कारण अलग होती है, एक भाषा जो संस्कृत से शब्द ग्रहण करती है, एक भाषा जो अरबी फारसी से शब्द ग्रहण करती है, लेकिन है इसी ज़मीन इसी माटी की उपजी हुई। तो मैं ये कह रहा था कि क्यूरेटर की नियुक्ति के बाद अठारह लगभग दस वर्षों का यह काल है। इसके बाद अठारह सौ चौवन में वुड्स डिस्पैच का आना होता है, शिक्षा का स्तरीयकरण बहुत साफ साफ हो जाता है, प्राथमिक, मिडिल, माध्यमिक, कॉलेज, विश्वविद्यालयों तक की एक श्रृंखला भारत में बन जाती है। और एक रास्ता अब साफ होता है कि जब हम माध्यम भाषा की बात करते हैं तो अमूमन खंड खंड में बांट कर माध्यम भाषाओं को देखते हैं। खंड खंड में बांटने का मतलब है कि हम कहते हैं कि प्राथमिक भाषा, प्राथमिक शिक्षा की भाषा, माध्यम भाषा यह होगी, मध्य विद्यालयों की माध्यम भाषा कुछ और होगी, उच्च विद्यालयों की माध्यम भाषा कुछ और होगी और उच्च उच्च शिक्षा की और विश्वविद्यालयों की भाषा कुछ और होगी। अब तो हम ये भी कहने लगे हैं कि जो पीजी की भाषा होगी उससे इतर या उससे अलग हमारी पीएचडी की भाषा होगी। आशीष, प्रोफेसर आशीष श्रीवास्तव जी ने बड़ा अच्छा एक बिंब दिया है जिसका उपयोग मैं भी करता हूँ। उन्होंने केजी से पीजी तक शिक्षा के दे, के देश देशीकरण या शिक्षा में देशज तत्वों के समावेशन की बात की है। मैं थोड़ा विस्तार और लेता हूँ और अपनी माध्यम भाषा की चर्चा में इसे केजी से पीएचडी तक ले जाता हूँ। तो इसलिए यह जो अलग अलग खंडों में माध्यम भाषा को देखने का आ, मतलब था आ, का, का जो नज़रिया था वो इस मतलब से था कि कुछ लोगों को इतना ही तक पढ़ना है, कुछ लोगों को यहाँ तक पढ़ना है, कुछ को थोड़ा और पढ़ना है और बहुत कम लोग हैं जिनको ऊपर जाना है। क्योंकि निस्यंदन का सिद्धांत हमें यह सिखाता है कि जो ऊपर के लोग हैं उनसे शिक्षा छन छन के नीचे वाले लोगों तक पहुंचेगी। इस प्रक्रिया से गुजरते हुए जब हम अठारह के हंटर आयोग के सामने पहुंचते हैं तो मुझे लगता है कि यह पहला आयोग है भारतीय शिक्षा के इतिहास में जिसने लोगों से उनकी बात सुनी या मांगी। उन्होंने एक प्रश्नावली तैयार की और उस और उस प्रश्नावली के माध्यम से उन्होंने विचार एकत्रित किए। ये विचार एकत्रित जैसे ही होता है, भारत एक बार फिर से, तत्कालीन भारत एक बार फिर से हिंदी उर्दू के विवाद में विवाद में, लिपियों के विवाद में उलझ जाता है। यह इतना तल्ख होता है, इसका अंदाज आप में से यदि किसी ने सोहन लाल जी का मुकदमा पढ़ा हो तो वो समझ सकते हैं कि यह विवाद कितना तीखा था। इसमें एक तरफ भारतेंदु हरिश्चंद्र जी थे और दूसरी तरफ सर सैयद अहमद खां। सर ये दोनों ही अपने अपने पक्ष में थे और विवाद तो इतना है उस समय की के साहित्य को यदि पढ़ा जाए तो दोनों ने ही एक दूसरी भाषाओं पर किस्म किस्म के इल्ज़ाम लगाए, आरोप लगाए, आंकड़े प्रस्तुत किए कि कितने पढ़ने वाले हैं। और इससे घबरा कर जो हंटर आयोग ने अपने आप को बचा लिया और उसने सिर्फ इतना ही लिखा कि जो प्राथमिक शिक्षा है उसे स्थानीय भाषाओं के माध्यम से ही उसमें ही सिर्फ माध्यम भाषा स्थानीय भाषाएं होंगी और बाकी तो ये अन्य स्तरों पर जो चल रहा है वही चलेगा। आप सब जानते हैं कि विश्वविद्यालय की तब भाषा अंग्रेजी, माध्यम भाषा अंग्रेजी थी और जिन लोगों ने उस समय का थोड़ा बहुत अध्ययन किया है स्कूली शिक्षा का भी, यह भी जानते हैं कि गणित की पुस्तक जो चक्रवर्ती की अर्थमेटिक थी वो यदि बच्चे सातवीं आठवीं कक्षा में हिंदी माध्यम से पढ़ते थे तो उसी गणित की किताब को पुनः उन्हें नौवीं दसवीं में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ना पड़ता था। यह सूचना मुझे अपने परिवार की एक डायरी से प्राप्त है कि Bihar में यह सुविधा थी या यह व्यवस्था थी कि आप सातवीं आठवीं में चक्रवर्ती को हिंदी माध्यम से पढ़िए और नौवीं दसवीं में नौवीं दसवीं में अंग्रेजी माध्यम से। तो कहीं ना कहीं से ये जो माध्यम भाषाओं का प्रश्न था उसमें पूरे तौर पर जो स्थानीय भाषाएं थी उनके हक को अलग नहीं कर दिया गया था। मेरी इस चर्चा का मकसद ये है, लेकिन माध्यम भाषा विवादों से घिरी हुई थी। इन विवादों का बड़ा फायदा अंग्रेजी को यह मिला कि दो क्रिकेट के खेल से यदि मैं एक बिंब उधार लूं तो दो फील्डर्स के बीच से तेजी से निकलती हुई, हुई वह गेंद जो चौका कहलाती है, वैसे ही अंग्रेजी ने हिंदी और उर्दू और हिंदी के साथ अन्य भारतीय भाषाएं भी, जब भी मैं हिंदी कह रहा हूं तो एक भूगोल को ध्यान में रखकर कह रहा हूं, लेकिन ऐसा नहीं है कि अन्य भारतीय भाषाएं माध्यम भाषा नहीं थी और उनका हक नहीं था। अंग्रेजी बड़े आराम से एक तरफ यदि हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं हैं, उर्दू है, तो इसके बीच से अपना रास्ता तय कर रही थी। और अच्छी बात कहें यह यह हुई उस दौरान कि स्वाधीनता आंदोलन की जो आ, समझ या स्वाधीनता आंदोलन की जो प्रक्रिया अठारह सौ सत्तावन में शुरू हुई थी, जो एक तरह से एक तरह से क्या है ही हमारी स्वाधीनता की पहली लड़ाई, उस लड़ाई के बाद से यह भाषाई तलखी आई। लेकिन जैसे ही हम बीसवीं सदी में प्रवेश करते हैं, बीसवीं सदी में प्रवेश करते ही भारतीय राजनीति के मंच पर महात्मा गांधी का अवतरण होता है और उसके बाद जो माध्यम भाषा का प्रश्न है उससे वो भी जूझते हुए नजर आते हैं। मैं इस चर्चा को इसलिए आपसे आपके साथ साझा कर रहा हूं क्योंकि मैं आपसे विनम्र आग्रह भी करता हूं कि माध्यम भाषा के प्रश्न को सिर्फ शिक्षा शास्त्र के सिद्धांतों या भारतीय शिक्षा के इतिहास के सहारे समझने की की गलती हमें नहीं करनी चाहिए। हमें माध्यम भाषा को उस बृहत्तर परिप्रेक्ष्य में जानने और समझने की आवश्यकता है जो हमारा सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक परिप्रेक्ष्य या परिदृश्य रहा है या जो आज है। इसमें दो मत नहीं है कि सत्ता की जो भाषा रही है, इतिहास हमें बताता है कि सत्ता की उस भाषा को आगे बढ़ने के रास्ते बराबर प्रशस्त किए जाते रहे हैं या बराबर उसे आगे बढ़ने के बढ़ाने के लिए उसका उपयोग माध्यम भाषा के रूप में किया जाता रहा है।
आगे चलने से पूर्व मैं सिर्फ एक दृष्टांत और आपके सामने रखना चाहता हूं कि जो विकल्प आया हमारे सामने, अंग्रेजी माध्यम एक तरह से अब अपना अपनी जड़ें जमा चुकी हैं। विश्वविद्यालयों पर तो इसका पूरा कब्जा है। नीचे के की कक्षाओं में निश्चित तौर पर मिली जुली मिला जुला असर या प्रभाव दिखता है, लेकिन यह बहुत लाभकारी इसलिए नहीं था कि आप नीचे यदि अन्य माध्यम भाषा से पढ़ते हैं और ऊपर की माध्यम भाषा बदल जाती है तो जो परेशानी या जो कठिनाई एक पढ़ने वाले को महसूस होती है उस पर भी मैं अलग से थोड़ी चर्चा करूंगा, जो मेरे हिस्से का सच भी है और मेरे हिस्से का सुख भी है। तो मैं यह आपसे कह रहा था कि एक जो विकल्प आता है या एक विकल्प दिखाई देता है वह असहयोग आंदोलन के समय उपजता है या निकलता है, जब राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना इसलिए की जाती है क्योंकि आह्वान है कि हमें विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना है, हमें उन संस्थाओं का बहिष्कार करना है जो अंग्रेजों द्वारा संचालित हैं और जिसमें हमारे ज्ञान के लिए यानी हमारे पारंपरिक ज्ञान के लिए कोई स्थान नहीं है। उस समय राष्ट्रीय विद्यालय और इन राष्ट्रीय विद्यालयों को उच्च शिक्षा से जोड़ने के लिए तीन विद्यापीठ स्थापित होते हैं, Bihar विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ और काशी विद्यापीठ, जिसमें आज भी दो विद्यापीठ अस्तित्व में हैं, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ और गुजरात विद्यापीठ। Bihar विद्यापीठ अपनी अपने इतिहास के साथ हमारे पास जिंदा है, अब उसका कोई वर्तमान नहीं है। हाल फिलहाल में उसमें एक प्रशिक्षण संस्थान और कुछ कौशल केंद्र खोलकर उसे पुनः जीवन देने की कोशिश की जा रही है। तो ये जो विद्यापीठ है इनके सामने माध्यम भाषा का प्रश्न था और अंग्रेजी के एक विकल्प के रूप में उत्तर भारत से हिंदी या हिंदुस्तानी कहें, क्योंकि गांधी जी जिस तरह से इसको देख रहे हैं और जिस तरह से बरत रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं, हमें दोनों लिपि आनी चाहिए। इसका जिक्र उन्होंने 1922 में जो काशी विद्यापीठ का पंचांग प्रका, प्रकाशित है, उसके संकल्प पत्र के कॉलम दो में इसकी स्थापना के उद्देश्य को लिखते हुए ये, ये कहा गया है कि ऐसी संस्थाओं की स्थापना करना कराना जो इस प्रकार से हिंदी भाषा और देवनागरी लिपि द्वारा शिक्षा दें जो भारतवर्ष की अवस्था और आवश्यकताओं के अनुकूल और उपयोगी हो। ऐसी संस्थाओं के लिए जो दूसरे प्रांतों में स्थापित हों जहां की प्रांतीय भाषा हिंदी नहीं है और विद्यापीठ में सम्मिलित होना चाहें, हिंदी भाषा और देवनागरी लिपि द्वारा शिक्षा देना आवश्यक न होगा। वे अपनी प्रांतीय भाषा और लिपि द्वारा शिक्षा दे सकेंगी, परंतु उनके पाठ्यक्रम में हिंदी भाषा और नागरी लिपि के ज्ञान का स्थान अनिवार्य होगा। इससे स्पष्ट है कि हिंदी और लिपि नागरी विद्यापीठों में अपना स्थान सुरक्षित कर चु, कर चुकी थी और एक ही साथ भाषा और लिपि दोनों के संदर्भ में बहुत ही साफ और स्पष्ट समझ देने वाली यह संस्था थी। आप उस समय के इसके पाठ्यक्रम को देखें तो पता चलेगा कि उसका जो पाठ्यक्रम था उसमें देशज तत्व भी आप ढूंढ सकते हैं। माध्यम भाषा हिंदी थी। उस समय के लोगों की कुछ क्लास नोट्स की कॉपियाँ उपलब्ध हैं जिन्हें देखने से ये पता चलता है कि कक्षा में यदि अर्थशास्त्र की कक्षा भी शास्त्री यानी बीए के प्रथम वर्ष की कक्षा चल रही है तो छात्र हिंदी में यदि देवनागरी में लिख रहे हैं, हिंदी भाषा में लिख रहे हैं, इसका अर्थ तो यह निश्चित ही था कि वहाँ माध्यम भाषा के रूप में हिंदी को अपना लिया गया था। मैं बार बार आपको सतर्क कर रहा हूँ कि माध्यम भाषा का यह जो प्रश्न है, मैं मातृभाषाओं के संदर्भ में कर रहा हूँ, लेकिन हिंदी को बिंब के रूप में, प्रतीक प्रतीक के रूप में उपयोग में ला रहा हूँ, क्योंकि मेरे जीवन जगत में यह भाषा सीखने का माध्यम रही है, तो मेरा अनुभव इस भा, इस भाषा में ज़्यादा है। लेकिन कहीं ना कहीं से यह भी बहुत साफ है कि यह एक तरह से हिंदी और अंग्रेजी को माध्यम भाषा के रूप में देखने और उसके एक टकराव की कहानी भी कहता है। आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ उन तथ्यों को आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहता हूँ जिन पर, जिनके सहारे हम ये कह सकते हैं कि हमारे जो बाद के बीसवीं सदी के एक तरह से दो दशकों के बाद से जो की जो स्थितियाँ बनती हैं, उसमें 1921 के असहयोग आंदोलन, राष्ट्रीय विद्यालयों, विद्यापीठों की माध्यम भाषा, स्थानीय भाषा, या चाहे हिंदी हो या गुजराती हो, मराठी हो, पंजाबी हो, तमिल हो, तेलुगु हो, कन्नड़ हो या उड़िया हो, बांग्ला हो, इन सभी भाषाओं के लिए जो एक परिदृश्य खुला वह उन्नीस सौ सैंतीस में बुनियादी शिक्षा में दिखाई तो देता है, लेकिन यह शिक्षा व्यवस्था भी अपने को उच्च शिक्षा से जोड़ नहीं पाई। माध्यम भाषा के लिए यह वकालत जरूर बुनियादी शिक्षा में की गई है कि बच्चों का को मातृभाषा में पढ़ने का, मातृभाषा के माध्यम से पढ़ने का हक है, लेकिन प्रारंभ में यह शिक्षा चूँकि सात वर्षीय कालक्रम की शिक्षा थी और यह माना गया था कि भविष्य में या आने वाले दिनों में यह शिक्षा आगे जाएगी, आगे बढ़ेगी और अपने को उच्च शिक्षा के साथ जोड़कर देखेगी, वह संभव नहीं हो सका। उत्साह में जब उन्नीस सौ सैंतीस में कई प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी, द्वैध शासन 1935 के द्वैध शासन व्यवस्था के तहत, तो कई प्रांतों में हिंदी के शिक्षण पर जोर दिया गया।
मद्रास जैसे प्रांत में भी राजा जी के नेतृत्व में हिंदी पढ़ने सीखने की जो मुहिम चल रही थी दक्षिण भारतीय हिंदी हिंदुस्तानी प्रचार सभा के माध्यम से, उसे और बल मिला। लेकिन उस समय भी शिकायतें थीं। गांधी जी के हरिजन सेवक में लिखे हुए कई ऐसे निबंध और ग्रंथ हैं जो हमें ये बताते हैं कि कई ऐसे निबंध हैं जो हमें बताते हैं कि उस समय भी विरोध का स्वर वहाँ सुनाई दे रहा था। मैं इसकी भी चर्चा आगे करूँगा कि ऐसे विरोधों का या ये भाषाई विरोध जो हो रहे थे उनके विरोध के कारण कुछ हम समझने की कोशिश करेंगे और यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर अंग्रेजी का विरोध क्यों नहीं हो रहा था। भारत की अन्य भाषाएँ आपस में कैसे एक टकराव की स्थिति में थीं और अंग्रेजी बड़े आराम से एक प्रभु वर्ग की वर्चस्वधारी भा, भाषा के रूप में भारत में आराम से लहरा रही थी। तो मैं सबसे पहले तो आपको सैंतीस के बाद देश की आज़ादी, आज़ादी के समय का जो परिदृश्य है वह और भी अद्भुत और अलबेला है। आप जानते हैं कि 1875 में आर्य समाज की स्थापना के साथ हिंदी भाषा के विकास का एक संकल्प भी उस समाज का था। उन्होंने जिन विद्यालयों की स्थापना की उसमें हिंदी को एक विषय के रूप में, कुछ विषयों के लिए माध्यम भाषा के रूप में भी जहाँ जहाँ जिन तथाकथित हिंदी प्रांतों में उनकी स्थापना हुई वहाँ उन्होंने हिंदी माध्यम में भी अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था रखी थी। गुरुकुल कांगड़ी इसका भी स्थापित हुआ, जिसमें माध्यम भाषा के रूप में हिंदी को बरते जाने या उपयोग करने की सूचना हम लोगों के साथ मिलती है। मेरे कहने का अर्थ यह है कि इतिहास के इन अलग अलग स्थानों पर, इतिहास के उस कालखंड में अलग अलग स्थानों पर हमें निश्चित तौर पर ऐसी संस्थाएँ देखने को मिलती हैं जहाँ माध्यम भाषा के रूप में स्थानीय भाषा का, या उस समय यदि हम बिहार उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो हिंदी का उपयोग प्रयोग चल रहा है। आज़ादी के बाद हमारा संविधान अभी अस्तित्व में आया, इसके पहले विश्वविद्यालय सेवा आयोग आ चुका होता है। विश्वविद्यालय सेवा आयोग के मैं सिर्फ उस अंश को आपने आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ जो राधा कृष्णन जी ने तब की शिक्षा व्यवस्था को देखते हुए माध्यम भाषा के रूप में यह बात कही थी। उन्होंने उनकी जांच रिपोर्ट में जो संस्तुति है, जो सिफारिश है, वो ये है कि उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी के बजाय प्रादेशिक भाषाएं होनी चाहिए, परंतु यदि विद्यार्थी चाहें तो राष्ट्रभाषा हिंदी अंडर ब्रैकेट देवनागरी लिपि का भी प्रयोग कर सकते हैं। मतलब यह है कि आयोग का यह स्पष्ट मत था कि उच्च शिक्षा की माध्यम भाषा प्रादेशिक भाषाएं, मातृभाषा या हिंदी होनी चाहिए, अंग्रेजी तो कतई नहीं। आज का सच हम सबके सामने है। चूँकि हम भारतीय शिक्षा के इतिहास में सिर्फ यह पढ़ने पढ़ाने की परंपरा कायम रखे हुए हैं कि विभिन्न तरह के विभिन्न आयोगों और समितियों ने शिक्षा के बारे में क्या विचार प्रकट किया, हम सिर्फ इसकी इसे जानते हैं। यह जानने की कोशिश हम नहीं करते कि आखिर ये सिफारिशें, ये संस्तुतियाँ आई थी तो उनका आगे के दिनों में क्या हुआ। यह जांच करने का जो मादा है, मुझे लगता है कि भारतीय शिक्षा के इतिहास के खाने में अभी तक आया नहीं है, जिसे निश्चित तौर पर जब हम भारतीय शिक्षा के इतिहास की पुनर्व्याख्या करेंगे, नई शिक्षा नीति के आलोक में इन विषयों को देखेंगे, तो मुझे लगता है कि हम इस तरफ भी ध्यान रखेंगे। राधाकृष्णन आयोग के बाद मुदालियर आयोग की स्थापना होती है और यह वह आयोग है जो अब माध्यमिक शिक्षा की जांच कर रहा है। पहले हमने विश्वविद्यालयीय शिक्षा को जाना, अब माध्यमिक शिक्षा को जानने की कोशिश करते हैं इस आयोग के नज़रिए से कि इनका माध्यम भाषा के रूप में क्या प्रस्ताव था। तो इन्होंने जो लिखा था, लक्ष्मण स्वामी, डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार ने, उन्होंने लिखा कि अंग्रेजी अध्ययन विषय एवं शिक्षा के माध्यम के रूप में प्रतिष्ठित है, अतः जिस विद्यार्थी को अंग्रेजी का पर्याप्त ज्ञान नहीं होता वह न तो अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण कर पाता है, न उसे सरकारी नौकरी मिलती है। फलतः माध्यम भाषा के आय, के लिए आयोग की सिफारिश है कि माध्यमिक स्तर पर क्षेत्रीय भाषा ही शिक्षण का माध्यम रहेगी। यानी इस आयोग ने अब माध्यमिक शिक्षा के स्तर से भी अंग्रेजी के उस वर्चस्व को समाप्त करने की पहल की या पेशकश की। प्राथमिक स्तर पर तो दुनिया भर के भाषा विज्ञान विज्ञानी और शिक्षा शास्त्री यह मानते हैं कि बच्चे अपनी मातृभाषा में ज़्यादा बेहतर सीख सकते हैं। यदि संप्रत्यय निर्माण करना हो या समझ विकसित करनी है तो अपनी भाषाओं से या अपनी मातृभाषाओं से या अपने परिवेश की भाषाओं से बेहतर कोई भाषा नहीं हो सकती। भाषा विज्ञानी यह भी मानते हैं कि एक बच्चे में कई भाषाएं सीखने का जो कई भाषाओं को सीखने की जो भाषिक शक्ति है या एक तरह से जन्मजात जो प्रवृत्ति है, जो गुण है, उसका उपयोग भाषा सीखने सिखाने के लिए किया जा सकता है। और इसी आधार पर भविष्य में जो त्रिभाषा सूत्र आया, चूँकि त्रिभाषा सूत्र सूत्र का माध्यम भाषा के साथ कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन प्रसंग वह भी है कि जैसे हम त्रिभाषा सूत्र में जिस तरह से अंग्रेजी के स्थान को सुरक्षित कर रहे थे कि सभी एक तरफ तो देश को हिंदी या हिंदी और हिंदी प्रदेशों में बांट रहे थे कि कुछ प्रदेश हिंदी वाले, कुछ हिंदी वाले नहीं, और कहीं ना कहीं से ये समझा रहे थे कि ये हिंदी वाले अहिंदी वालों पर एक तरह से अपनी हिंदी लादना चाहते हैं। तो इस तरह का जो एक मन, एक मानस बना रहे थे, इसकी समझ भी माध्यम भाषा के रूप में रखनी चाहिए। यानी इस त्रिभाषा सूत्र का प्रभाव भी, मेरे कहने का अर्थ यह है कि इस त्रिभाषा सूत्र का प्रभाव भी हमारी माध्यम भाषा पर पड़ा। जो कोठारी आयोग जिसे कहा जाता है कि इन्होंने सबसे पहले तीनों खंडों को या संपूर्णता में शिक्षा को मानने और जानने की कोशिश की थी, उन्होंने भी सभी प्रांतों में ये कहा था कि हमें वहाँ भी, उन्होंने उनकी जो बिल्कुल जो अनुशंसा है वही मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ कि माध्यम भाषा के लिए जो उनका प्रस्ताव था वो ये था कि स्कूल और कॉलेज स्तर पर शिक्षा का माध्यम बनने के लिए मातृभाषा का सर्वप्रथम अधिकार है, अतः प्रादेशिक भाषाओं को शिक्षा का माध्यम बनना चाहिए। लेकिन एक काम इस आयोग ने और कर दिया जो मुझे लगता है कि आगे आने वाले दिनों में अंग्रेजी के वर्चस्व को कायम रखने में थोड़ा सहायक हो गया और आज तक है। वो ये था कि उन्होंने लिखा कि विश्वविद्यालयों के लिए लिंक लैंग्वेज या लाइब्रेरी लैंग्वेज अंग्रेजी होगी। तो जो ज्ञान विज्ञान आ रहा है या हम जिसे देख और जिसे हम पढ़ रहे हैं उसे तो जानने के लिए आपको इतनी अंग्रेजी तो आनी ही चाहिए कि आप उसे जान और समझ सकें। लेकिन यहाँ से आगे बढ़ने के बाद जब नई शिक्षा नीति आती है तो नई शिक्षा नीति जब आती है तो वो एक तरह से त्रिभाषा सूत्र के समर्थन में है और माध्यम भाषा पर बहुत खुलती नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं आप अपने को किसी न किसी रूप में अपनी समझ और सोच को व्यक्त तो कर ही देते हैं। जैसे एक तरफ तो कोठारी आयोग त्रिभाषा सूत्र की प्रादेशिक भाषाओं में अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था की अनुशंसा कर रहा है और ठीक उसी समय इस देश में केंद्रीय विद्यालयों की स्थापना हो रही है। केंद्रीय विद्यालयों में कुछ दिन तक, जैसे आठवीं कक्षा तक आपने समाज विज्ञान पढ़ लिया हिंदी में, फिर आगे अंग्रेजी में एक अन्य प्रकार की माध्यम भाषा का सृजन हो रहा था, जबकि उसके पहले मुदालियर आयोग की अनुशंसा पर जो विभिन्न राज्यों के प्रादेशिक परीक्षा बोर्ड बने थे उसमें वहाँ की प्रादेशिक भाषाओं का सम्मान था और प्रादेशिक भाषाओं में पढ़ने पढ़ाने की प्रक्रिया शुरू भी हो गई थी। यदि अन्य विषय उपलब्ध थे जिनमें परेशानी हो रही थी कम से कम प्राथमिक स्तर पर, तो प्राथमिक स्तर पर भी समझ बनाने की भाषा के रूप में स्थानीय भाषाओं का उपयोग हो रहा था। हमारे बचपन में, मेरा जन्म भोजपुरी क्षेत्र में हुआ है, हमारे बचपन में हमारी प्राथमिक शाला में, हमारे प्राथमिक विद्या हमारे हमारे प्राथमिक विद्यालय में जो गणित की पढ़ाई होती थी उसकी भाषा तो हिंदी थी, लिपि देवनागरी थी। भोजपुरी हम लिखते हुए तो स्कूल गए नहीं थे, क्योंकि वाचिक परंपरा में, मौखिक परंपरा में हमने भोजपुरी के दो कौशलों को सुनने और बोलने को सीखा था। लेकिन वहाँ जाने के बाद अचानक जो पाठ्यपुस्तक की भाषा और लिपि थी वो हमारे लिए एक चुनौती थी। सा, साथ ही साथ जो हम हिंदी में पढ़ रहे थे जिस भाषा को, वह गणित की भाषा से अलग थी। तो वह उस समय में गणित के को समझाने की जो भाषा थी वो हमारी मातृभाषा भोजपुरी थी। उसे उस समय तब यथावत जैसी वो पाठ्य पुस्तक में वर्णित है उसी रूप में नहीं समझाया जाता था, बल्कि सहारा या समझ की भाषा हमारी स्थानीय भाषाएं थी, जिसमें देश भर की और भी कई भाषाएं थी। देश के विविध क्षेत्रों का यदि विशद अनुभव किया, अध्ययन किया जाए तो मैं समझता हूं कि मेरी यह परिकल्पना सही साबित होगी कि प्राथमिक कक्षाओं में, विशेष करके विद्यालय में प्रवेश के समय हमारी स्थानीय भाषाएं ही समझ का माध्यम रही थी। तो ये तो किताब का के द्वारा स्कूली शिक्षा का माध्यम, उसके भीतर फिर एक समझ का माध्यम, तो माध्यम के ये जो अलग अलग रूप हमारे सामने खुल रहे हैं, आगे की चर्चा के लिए हमें इसे भी ध्यान में रखने की आवश्यकता है। 1986 की नीति तो बहुत साफ साफ अपने आप को व्यक्त करती है। देश इक्कीसवीं सदी में जाने की तैयारी कर रहा है, गाड़ी घोड़ा सब लगे हुए हैं, अब चलने की तैयारी है, बीसवीं सदी जा रही है। अब ऐसे में जो माध्यम भाषा का प्रश्न है बहुत साफ साफ 1986 की नीति में दिखेगा नहीं, लेकिन नवोदय विद्यालयों की स्थापना से आप समझ सकते हैं कि उस समय तक स्कूली शिक्षा में भी अंग्रेजी के वर्चस्व को किस तरह स्वीकार कर लिया गया था। यहाँ ठहर के मैं थोड़ी देर भारतीय संविधान की तरफ भी आपको ले जाना चाहता हूँ, जहाँ हमारी कहानी शुरू होती है we the people of India. जब हम धारा एक में आते हैं तब हमारी समझ बनती है कि इंडिया दैट इज भारत. अब नाम को भी अनुदित करें, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। अब आज का सच ये है कि धारा 21 के साथ गरिमापूर्ण और सम्मानपूर्ण जीवन जीने के साथ एक ही है, लेकिन पहले से भी धारा उनतीस तीस तो है ही, जो हमें अपनी भाषा संस्कृति के रक्षण का सुझाव देती है। लेकिन भाषा के आधार पर यदि किसी के साथ किसी भी तरह का शोषण हो रहा है तो इससे बचाव के तरीके मुझे लगता है कि भारतीय संविधान में बहुत साफ साफ नहीं है। इसलिए भाषा के आधार पर आप चाहें तो किसी को पिछड़ा हुआ, किसी को उस परिधि के या ज्ञान की उस परिधि से आराम से बाहर कर सकते हैं और उसके पास मौलिक हक के रूप में धारा इक्कीस ही बचती है जिसमें जाकर वो ये कह सकता है कि देखिए हमें तो अपनी भाषा में पढ़ने लिखने का हक है और इसके बिना मैं एक गरिमापूर्ण जीवन नहीं जी सकता, इसलिए इसकी व्यवस्था कराई जाए। मैं अब आगे इस संदर्भ में और भी बात करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जब भारतीय संविधान का निर्माण हो रहा था, जब विकास हो रहा था, तो उस समय जो चर्चाएं चली हैं भाषा को लेके, उसमें भी बहुत ही मतभेद है, लिपि को लेके भी मतभेद है, हिंदुस्तानी के पक्षधर भी वहाँ हैं दोनों लिपियों के लिखने वाले, जो जिसके हिमायती गांधी जी स्वयं थे, संविधान सभा में भी उस पक्ष को रखने वाले लोग हैं। देवनागरी लिपि के रूप में और रोमन लिपि के रूप में अंकों का आना, ये सब संविधान सभा की बहस में सुरक्षित है, जिसे हम पढ़ और जान सकते हैं। उसकी पुनरावृत्ति मैं यहाँ नहीं कर रहा। मैं समय भी कम है और बहुत तारतम्य के साथ बहुत व्यवस्थित होकर अपनी बात कहने का प्रशिक्षण मेरा अच्छा नहीं है, इसलिए मैं उस व्यवस्था के साथ अपनी बात नहीं कह सक कह पा रहा हूँ या कहता हूँ। तो इसलिए मैं यत्र तत्र से कुछ जोड़कर एक तस्वीर बनाने की कोशिश आपके सामने कर रहा हूँ। मैं नहीं जानता कि इसमें मुझे कितनी सफलता मिलेगी और मैं आप तक कितना पहुँच पाऊँगा। लेकिन संविधान के बनने के बाद मुदालियर आयोग का आना, फिर कोठारी आयोग का आना, केंद्रीय विद्यालयों का बनना, राष्ट्रीय स्तर पर एक ही तरह के पाठ्य विषयों का विकास और निर्माण करना, जहाँ से देशज ज्ञान को कान पकड़कर बाहर निकाल देना, जिसमें शहरी संभ्रांत वर्ग के तमाम बिंबों का इस तरह उपयोग करना कि ये बिंब गांव के व्यक्ति के लिए, गांव के बच्चे के लिए उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने इस देश और जगत में जीवन जीने के लिए। तो वो सारे बिंब आप हमने अपनी शिक्षा के माध्यम से खड़े किए। धीरे धीरे हमने उन बिंबों का को तिरोहित किया, बाहर किया, जो हमारी ज्ञान परंपरा के बिंब थे। तो माध्यम भाषा ने इसमें बड़ी भूमिका निभाई, यह बात मैं पहले भी कह चुका हूँ, सिर्फ उसकी पुनरावृत्ति करके आगे चलता हूँ कि उन्नीस सौ छियासी में जो नवोदय विद्यालय की संकल्पना आई, उसमें जो त्रिभाषा सूत्र रखा गया, उसमें एक तो अच्छी बात थी कि एक तो अच्छी बात यह थी कि आ, हमने यह माना कि हमें अन्य भाषाओं का सम्मान करना चाहिए, मतलब जो हमारी पड़ोस की भाषाएं हैं उसे जानना चाहिए। लेकिन बड़े ही मैं नहीं जानता कि किस शिक्षा शास्त्रीय विमर्श के से उभरा हुआ यह बिंदु था कि नवोदय विद्यालय में विद्यालयों में संस्कृत का शिक्षण बंद कर दिया गया और साथ ही साथ माध्यम भाषा के रूप में अंग्रेजी को अपना लिया गया। और इसे कहा क्या गया, ये भारतीय विद्यालयों के लिए पेस सेटिंग है। पेस सेटिंग का अर्थ ये होता है कि ये अन्य विद्यालयों को प्रेरित और उत्प्रेरित करेंगे, ये अपने जैसा बनने के लिए आसपास के विद्यालयों को, स्कूलों को तैयार करेंगे। ये हमारे समय का वह सच है जो जिससे होकर हम लोग गुजरे हैं। अब हमारा वर्तमान क्या है, आज का सच क्या है, और आने वाले समय में हम यदि माध्यम भाषा की बात करते हैं तो हमें क्या आ, करना चाहिए, क्या रचना चाहिए। मैं इस पर अपनी कुछ व्यक्तिगत राय आपके समक्ष रखना चाहता हूं कि हमारे समय का आज का सच यह है कि अब एक तरह से यह कहना बेमानी है कि भारत में प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक की, या आशीष जी के शब्दों में कहूँ तो केजी से लेकर पीएचडी तक की भाषा, माध्यम भाषा हिंदी या हमारी अन्य राष्ट्रीय भाषाएं हैं जिनका जिक्र या जिनका वर्णन भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में है। 343 से 351 वाली जो हिंदी है उसमें भी प्रावधान है कि प्राथमिक शिक्षा मातृभाषाओं में दी जानी चाहिए, लेकिन वहाँ जो हिंदी का एक रूप हम गढ़ते हैं, जो मानकीकृत करते हैं, उसमें भी बहुत सारे पेंच हैं, उन्हें भी समझना चाहिए। हिंदी इसलिए विकसती है या विकसी और बढ़ी बनी, मैं इस तथ्य से इनकार नहीं कर सकता कि उसके विकसने देने में, उसके बनने में जो भाषाई संस्कार उसने अपनी आसपास की भाषाओं से लिया, जिसे हम बोली कहते रहे हैं, वह उसकी बड़ी शक्ति थी और कहीं ना कहीं अब वह शक्ति उनके दायरे से बाहर होती चली गई है। तो एक तो जब मैं माध्यम भाषा के रूप में हिंदी की परिकल्पना करता हूँ तो मेरे मस्तिष्क में हिंदी का वह स्वरूप है जो अपनी आसपास की भाषाओं से शक्ति पा रही होती है, ताकत ले रही होती है, न कि अपने को मानकीकृत करने के चक्कर में इन इन भाषाओं का बहिष्कार करती है। और जैसे उदाहरण यहाँ हमारे पास उपलब्ध हैं, जब आप हिंदी शिक्षण की किताब सीताराम चतुर्वेदी जी की जब हम पढ़ते हैं तो हिंदी शिक्षण को पढ़ाते हुए वे ऐसे शब्दों को जिन्हें फूहड़ और गंवई कहा है कि ऐसे शब्दों का प्रयोग तो हमें कक्षाओं में नहीं करना चाहिए। ये फूहड़ शब्द वे हैं जो ब्रजभाषा से आते हैं, जो अवधी से आते हैं, जो कन्नौजी से आते हैं, जो भोजपुरी, मगही, अंगिका, वज्जिका, मैथिली, वैसवाड़ी, हरियाणवी, गढ़वाली, कुमायूनी ऐसी भाषाओं से, राजस्थानी ऐसी भाषाओं से आकर हमें समृद्ध करते हैं। इन्हें हम हिंदी शिक्षण में फूहड़ और ग्राम्य भाषा मानने के पक्ष में नहीं है। ग्राम्य भाषा को फूहड़ कहने की आवश्यकता आज नहीं है, बल्कि मैं जिस हिंदी भाषा के को माध्यम के रूप में आपके सामने अभी परोस परोसने जा रहा हूँ या रखने जा रहा हूँ, वह मेरे हिस्से का सच भी है। और इससे अच्छा मंच क्या हो सकता है जहाँ मैं अपनी बात या अपना भोगा हुआ यथार्थ अपनों से साझा करूँ। मैं पहले ही आपको एक बात बता दूँ कि 14 सितंबर 1985 को पटना कॉलेज के छात्र के रूप में हम चार मित्रों ने हिंदी दिवस मनाते हुए यह प्रतिज्ञा की थी कि अब हम हिंदी का ही को ही अपनी कामकाज की भाषा बनाएंगे, हम अंग्रेजी में लिखेंगे और बोलेंगे नहीं। तकरीबन तीस वर्ष हो गए हम चारों मित्र इस बात पर राजी हैं। उसमें से किसी एक मित्र ने ये ज़रूर कहा कि देखो अंग्रेजी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो पढ़ने की छूट ले लेते हैं। तो उस छूट के साथ जो मेरे पास की हिंदी है वो यही है। हालांकि मैं आपके समक्ष यह भी स्वीकार करता हूं कि मैं एक मिशनरी विद्यालय का पढ़ा हुआ हूं, लेकिन ऐसे मिशनरी विद्यालय का जब बिहार में मिशनरी विद्यालय का अर्थ अंग्रेजी माध्यम का विद्यालय नहीं होता था। आप 1990 के यदि तथाकथित हिंदी प्रांतों की ओर नज़र घुमाएं तो आपको अंग्रेजी माध्यम के बहुत थोड़े से विद्यालय मिलेंगे। Bihar school examination board, Bihar विद्यालय परीक्षा समिति हो या यूपी स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड हो, एमपी एग्जामिनेशन बोर्ड हो या अन्य क्षेत्रीय बोर्ड हो, इन सब में माध्यम भाषा के रूप में वहाँ के स्थानीय भाषाओं का या हिंदी को ही माध्यम भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। यह तो मामला तब पलटता है जब राजाओं के बच्चों के को शिक्षा देने वाले एक बोर्ड को हम लाकर दिल्ली में प्रतिष्ठित करते हैं, जिसे हम सीबीएसई कहते हैं। वर्ष 1990 के पहले केंद्रीय विद्यालयों के अलावा और किसी संस्थान की माध्यम भाषा बिहार में अंग्रेजी नहीं थी। उसके बाद आज का जो सच है उससे मैं आप उसके साथ अब मैं हम दो चार कदम करते हैं, क्योंकि मैं स्वयं भाषा शिक्षक रहा हूँ, स्वयं हिंदी माध्यम से पढ़ा हूँ। कितना बढ़ा हूँ यह मैं नहीं जानता, लेकिन कितना रोका गया हूँ यह मैं ज़रूर जानता हूँ। तो अब मैं आज के परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए माध्यम भाषा को आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारा आज का सच क्या है। आप सब ये जानते हैं कि आज का सच क्या है, फिर भी संदर्भ के लिए मैं आज के सच को आपके सामने रखना अनिवार्य और आवश्यक समझता हूँ कि मैं जिस निष्कर्ष की तरफ बढ़ रहा हूँ या मैं जिस निष्कर्ष की तरफ जा रहा हूँ, उस निष्कर्ष तक पहुँचने में आपका संबल और सहयोग दोनों ही मुझे प्राप्त हो। एक भाषा शिक्षक के रूप में मैंने अपनी नौकरी की शुरुआत Assam rifles public school Shillong से की। मेरी जिम्मेदारी थी हिंदी और संस्कृत पढ़ाने की। मैंने वहाँ ये काम शुरू किया, मेरे लिए भी चुनौती थी क्योंकि यहाँ एक तरह से हिंदुस्तान के सभी भाषाभाषी बच्चे पढ़ने के लिए आते थे। वे लोग जो असम राइफल्स में अपनी सेवाएं विभिन्न पदों पर देते थे, उनके बच्चे यहाँ पढ़ते थे या आवासीय विद्यालय था। 500 के आसपास ऐसे बच्चे थे और मैंने जानबूझकर अपने प्राचार्य से आग्रह करके, निहोरा करके ये कहा कि मुझे नीचे की कक्षाएं दी जाए, क्योंकि मैं यह समझने के लिए वहाँ गया था कि जो वैसे बच्चे जिनके परिवेश में हिंदी नहीं बरती जाती है, उन्हें हिंदी सीखने में किस तरह की परेशानी आती है। इस समझ के साथ मैं वहाँ दाखिल हुआ था और इसी तरह के कुछ नवाचारों से अपने को गुजार रहा था, कम सिखा रहा था, ज़्यादा सीख रहा था। एक दिन मेरी नज़र एक बच्चे की कॉपी पर पड़ी जिसे मुझे देखते ही उसने छिपाने की कोशिश की। जैसे ही उसने उसे छिपाने की कोशिश की तो मेरा उत्साह थोड़ा और बढ़ा कि पता नहीं ये क्या हो रहा है। मैंने उसकी कॉपी ली और पढ़ने की कोशिश की। रोमन लिपि में वह अपनी कॉपी पर लिख रहा था, I will not talk in Hindi, always talk in English. अब इतनी अंग्रेजी के लिए तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, उसने जो लिखा था वो आप तक पहुंचा रहा हूँ।
मैंने उसे पूछा कि भाई ये क्यों लिख रहे हो? तो उसने कहा कि जो प्रिफेक्ट हैं, जो भैया हैं हॉस्टल के, उन्होंने ऐसा मुझे लिखने को कहा है क्योंकि मैं कॉरिडोर में हिंदी में बात कर रहा था। यह अब एक अध्यापक, एक हिंदी के अध्यापक के लिए अपमान से कम कुछ भी नहीं हो सकता है। अब यह रात की बेला है, मैं सुबह होने की किसी तरह प्रतीक्षा कर रहा हूँ और अपने प्राचार्य के पास पहुँचता हूँ। मैंने कहा कि सर ऐसा है कि मैं जिस विषय को बच्चों को सिखाता हूँ, आप उस विषय को कहते हैं कि इसे व्यक्त नहीं करनी। भाषा विज्ञान हम में हम पढ़ के आए हैं, शिक्षा शास्त्र में पढ़ के आए हैं कि हम जितना उसका प्रयोग करेंगे, जितना उपयोग करेंगे, भाषाएँ उतनी विकसित होंगी। तो हमारे प्राचार्य मुस्कुराए और उन्होंने उस विद्यालय की एक डायरी मेरे सामने रख दी, जिसमें एक नियम लिखा हुआ था कि boys must not speak in any other language other than English inside and outside of the classroom other than Hindi and Sanskrit period. अब मेरे लिए यह बड़े आश्चर्य का विषय था। मैं उनसे झगड़ा करने की मुद्रा में आ गया। मैंने कहा कि सर ये बताइए कि हमारे बच्चे जो शिलोंग बाजार में जाते हैं वो अपनी कक्षाओं में गणित पढ़ते हैं। उन्होंने कहा हाँ। हमने कहा कि एक बच्चा मान लीजिए अपने इस गणित के ज्ञान का प्रयोग शिलोंग बाजार में करे तो आप उसे रोक देंगे। उन्होंने कहा कैसे? मैंने कहा कि एक बच्चा किसी दुकान से चार रुपये चालीस पैसे का सामान खरीदता है और उसे दुकानदार पाँच रुपये साठ पैसे के स्थान पर चार रुपये साठ पैसे वापस करता है, तो वो अपने गणित का उपयोग करेगा और ये कहेगा कि नहीं मुझे एक रुपया और वापस करो, तो क्या आप उसे इस गणित के ज्ञान का या सूचना का जो कह लीजिए उपयोग करने से रोकेंगे? वो स्वयं गणित के शिक्षक थे। उन्होंने कहा नहीं, हम उसे नहीं रोक सकते। मैंने कहा जब आप उसे नहीं रोक सकते तो मैं जिस भाषा को पढ़ाता हूँ या मैं जिस भाषा का यहाँ शिक्षक हूँ उसे उसकी भाषा का उपयोग करने से आप कैसे रोक सकते हैं? मैंने उन्हें ये दुहाई भी दी कि देखिए आसाम राइफल्स गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता, आता, आता है, जिसके अंतर्गत राजभाषा का भी विषय आता है। राजभाषा के अधिनियम के अनुसार भी यहाँ आप हम बच्चों को हिंदी बोलने से नहीं रोक सकते। उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा कुछ नहीं होता है, यहाँ का जो नियम है वहीं चलेगा। फिर मुझे अपनी बात कहने के लिए युवा था, उत्साह था, मैंने समाचार माध्यमों का सहारा लिया। वहाँ के दैनिक जो समाचार पत्र थे उनके अलावा इसकी सूचना आदरणीय प्रभाष जोशी जी को दिल्ली में मिली और उन्होंने जनसत्ता के पहले पृष्ठ पर यह समाचार छाया किया या छापा। फिर यह विवाद का मुद्दा बना। लोकसभा राज्यसभा उस समय चल रहा था। लोकसभा में परम आदरणीय स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी और राज्यसभा में आदरणीय विष्णुकांत शास्त्री जी, विद्यानिवास मिश्र जी, ईशदत्त यादव जी, स्वर्गीय शंकर दयाल सिंह जी, इन सब लोगों ने इस समाचार को रखा कि भारत में एक ऐसा विद्यालय भी भारत सरकार के द्वारा संचालित है जहां हिंदी बोलने के लिए बच्चों को 500 से 5000 बार यह लिखना पड़ता है कि I will not talk in Hindi, always talk in English. अब खूब विवाद हुआ, थोड़े देर थोड़ी देर के लिए मैं भी आ, कह सकता हूं कि सेलिब्रिटी हो गया। बीबीसी हिंदी ने मुझसे बातचीत की, मेरी बात को प्रसारित किया। नलिनी सिंह ने हेलो ज़िंदगी में एक पूरा एपिसोड मुझ पर बनाया। लेकिन जब मैं मैं स्वयं का अनुभव आपके साथ साझा करता हूं कि मैंने इसलिए नहीं किया था कि आ, मैं विभिन्न समाचार पत्रों में और लोकसभा राज्यसभा में यह बात उठे। मैंने एक हिंदी एक भाषा शिक्षक के रूप में यह पहल इसलिए की थी कि मुझे ये भरोसा था कि इस तरह की कोई बात यदि देश के किसी भी स्कूल में या पब्लिक स्कूल में हो रही होगी तो वहाँ के हिंदी शिक्षक को मुझसे इतनी शक्ति मिलेगी कि वह इसके विरुद्ध खड़ा होगा और अपने भाषा के पक्ष में अपनी बात कहेगा। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि थोड़े दिनों के बाद मैं हिंदी सेवी सम्मान के लिए आमंत्रित किया जाने लगा, जिसमें मैं कभी नहीं गया। लेकिन मेरी जो मुहिम थी वो धरी की धरी रह गई। अंतिम निष्कर्ष यह था कि मुझे अपनी नौकरी इस पहल के कारण गंवानी पड़ी। इस पर भी बहुत सारा विवाद बाद में हुआ, लेकिन अंतिम सत्य यही था। यह मेरे हिस्से का सच है। अब आज मेरे इस हिस्से के सच को आप आज के पब्लिक स्कूलों के साथ जोड़कर देखेंगे तो मुझे लगता है कि स्थिति और भी साफ होगी कि हमारे आसपास अब ऐसे स्कूलों का जाल बिछा हुआ है जो ये बहुत साफ कहते हैं कि आपको यहाँ क्या, स्कूल तो छोड़ दीजिए, घर में भी अपनी मातृभाषाएं नहीं बोलनी चाहिए, क्योंकि यदि आप अच्छी अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो आपको घर की भाषा को भी त्यागना होगा। अब हम उस तरफ बढ़ चले हैं जहां हमें घर में भी अपनी घर की भाषा को त्यागना होगा। मैं अपने कई ऐसे मित्रों को जानता हूं दिल्ली में जिन्होंने सिर्फ इसलिए अपने घर बदल दिए क्योंकि उस घर में वो एक बूढ़ी दादी रहती थी जिसकी मातृभाषा पंजाबी थी और बच्चे उसके संपर्क में आने के बाद पंजाबी सीख सकते थे। मैं ये महसूस करता हूँ और साफ साफ देखता हूँ कि मेरे बचपन में मेरे जिला मुख्यालय पर जितनी तेज़ी से और जितने बड़े पैमाने पर भोजपुरी बढ़ती जा रही थी, अब उतने बड़े पैमाने पर भोजपुरी का इस्तेमाल हम नहीं कर रहे। तो इन पब्लिक स्कूलों ने और विशेष करके सीबीएसई के आगमन ने यह तय कर दिया, और यह इसलिए तय हुआ क्योंकि आपने माध्यम भाषाओं का जो यह खंड खंड पाखंड रचा था उसमें ये कभी नहीं कहा कि अंग्रेजी के अतिरिक्त और भाषाएं केजी से लेकर और पीएचडी तक एक जैसी रहेंगी। क्या यह आश्चर्य का विषय नहीं है कि इसी देश में अवस्थित गुवाहाटी विश्वविद्यालय आज भी एक हिंदी के शोधार्थी को कहता है कि तुम्हें अपना शोध कार्य अंग्रेजी में जमा करना होगा?
और आप कहते हैं कि माध्यम भाषा के रूप में हम किसी तरह की बेईमानी नहीं कर रहे। वास्तव में यह जो प्रभुवर्ग था या जिसकी भाषा अंग्रेजी थी, उसने स्वयं और अपने बच्चों के बचाव के लिए, ताकि वो बड़े प्रतियोगी वर्ग में शामिल न हो, उसे उसके बचाव के लिए यह पूरा ताना बाना बुना था। उसी ताने बाने के हिस्से हैं केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, सीबीएसई और सीबीएसई से संचालित ये स्कूल, जिस पर अब आम आदमी का भरोसा जम गया है। ये वे अभिभावक जिन्होंने पहली बार अपने 20 बच्चों को डेविड हेयर के स्कूल में भेजा था, उनकी संख्या अब आज करोड़ों में है। आप उनसे कहिए कि हिंदी माध्यम में पढ़ाइए तो गांव का आदमी भी आपको एक बार मुस्कुरा कर देखेगा। इस संदर्भ में मुझे एक और छोटी घटना याद आती है, यह आसाम राइफल्स की ही है। जब मैं हिंदी की बाबत बात कर रहा था तो वहाँ जो हवलदार या सूबेदार थे, क्योंकि हम लोगों के लिए जो वेट कैंटीन था वो एक ही जगह थी, हमें वहाँ आना जाना पड़ता था। तो कुछ लोगों को ये पता लग गया कि सर कह रहे हैं कि हिंदी में ही पढ़ाइए। तो मुझे कुछ दो चार लोगों लोग मिल गए जो उत्तर भारत के ही थे। एक ने मुझसे कहा कि सर देखिए ये तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, सुन रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि नहीं हिंदी में ही पढ़ाइए। हमने कहा नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि यदि बच्चे हिंदी पढ़ रहे हैं तो उन्हें हिंदी बोलने दीजिए। तो ना सर ऐसा मत कीजिए, हमारे बचवा को भी अंग्रेजी सीखने दीजिए। देखिए हमारे और हमारे साहब में इतना ही फ़र्क है, हम बाबा राघव और डिग्री कॉलेज देवरिया से पढ़ के आए हैं, हिंदी माध्यम से पढ़े, तो हम सर क्या हैं? मैंने कहा जो आप हैं वो हैं, हमारे साहब क्या हैं? हमने कहा वो भी जो हैं वो हैं। तो आप समझ नहीं सकते हैं कि इन दोनों के बीच में हिंदी और अंग्रेजी का फ़र्क है, तो हमारे बच्चे को आप अंग्रेजी सीखने से रोकिएगा, ये अच्छी बात नहीं है। मुझे उस समय उनकी बात निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं गहरे पैठी थी, जो आज तक मेरी स्मृति का हिस्सा है। आज ठीक वही स्थिति है। हम लगातार विश्वविद्यालयों में यह कह रहे हैं कि आपको अंग्रेजी सीखे बिना हमारे कम से कम चौखट पर तो आ, सलाम बजाने का कोई अवसर हम आपको नहीं देंगे। मैं स्वयं इसका उदाहरण रहा हूं। जब दिल्ली विश्वविद्यालय में मुझे एमफिल में ये कहा गया कि मुझे अपना प्रदत्त कार्य या असाइनमेंट अंग्रेजी में लिख के देना होगा, मैंने उनको कहा कि देखिए मेरी माध्यम भाषा, मैं अंग्रेजी नहीं जानता, सामाजिक कारणों से नहीं जानता। मेरे पिता की जो खरीद सीमा थी उसमें जो स्कूल आते थे वो अंग्रेजी माध्यम के स्कूल नहीं थे, इसलिए मैं नहीं सीख सका। लेकिन मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ हिंदी माध्यम से, तो मुझे आगे बढ़ने दीजिए। मेरे वे शिक्षक मुझे अच्छी तरह याद है, रहने वाले हिंदी भाषी प्रांत के ही थे, लेकिन उन्होंने मेरा असाइनमेंट उठाकर अलग कर दिया और कहा कि इसका मूल्यांकन मैं नहीं कर सकता। आ, मेरे लिए अब कोई चारा नहीं था, मुझे एमफिल करना था, मैं भी आगे बढ़ना चाहता था। शर्त या जिद ये भी थी कि अपनी भाषा में आगे बढ़ूंगा, अब इसके लिए चाहे जो छेपक की तरह जो कुछ भी करना पड़े, मैं इस संघर्ष में आगे बढ़ने के के रास्ते तलाश रहा था। तभी मेरी नज़र विश्वविद्यालय के शिक्षण शुल्क पर पड़ी। शिक्षण शुल्क का मतलब ये था कि जो शुल्क हम शिक्षा ग्रहण करने के लिए देते हैं। मैंने विश्वविद्यालय को लिखा कि मैंने जो सात सौ छियालीस रुपये शिक्षण शुल्क दिए हैं उसे वापस कर दिया जाए, क्योंकि मुझे मेरी भाषा में पढ़ाने की व्यवस्था नहीं की जा रही है। विश्वविद्यालय में बड़ा हड़कंप मचा, बड़ी एक कमेटी बनी और जब मैं भाषा को लेकर इस संघर्ष में शामिल था, इधर उधर लिखा पढ़ी कर रहा था, कमेटियों समितियों के सामने अपना पक्ष रख रहा था, मेरे अंग्रेजी दा मित्र आराम से जेआरएफ नेट की तैयारी कर रहे थे, उन्हें जेआरएफ भी मिला, स्कॉलरशिप भी मिला और मैं इस संघर्ष के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि मुझे अब अपना शोध कार्य, मतलब लघु शोध कार्य पत्र हिंदी में जमा करने की अनुमति मिल गई। मैंने कई ऐसे साक्षात्कारों में अनुभव किया है कि जैसे ही कोई छात्र आता है उसके पास डिग्री वही है। एक का तो बड़ा ही विचित्र अनुभव मेरे पास है कि उसके गुरु ही हमारे साथ बैठे हुए थे और सारी चर्चा जब हो गई, एक सदस्य ने उनसे अंग्रेजी में कुछ पूछा, जवाब नहीं दे सका, तो उसी उस गुरु ने ये कहने में मुझे अब कोई संकोच नहीं कि जब हमें ज़रूरत हो कि हमारे लिए एक पद से दूसरे पद सोपान पर जाने के लिए दो या चार पीएचडी करानी आवश्यक है, तब हम ये ध्यान नहीं रखते कि उसकी माध्यम भाषा क्या है। तब हमें उतनी ही हिंदी आने लगती है जितनी अंग्रेजी आती है, क्योंकि हमें अपने कैरियर एडवांसमेंट के लिए, हमें अपने कैरियर के विकास के लिए पीएचडी कराना आवश्यक है। लेकिन जब वह बच्चा हमारे सामने, जब वह छात्र हमारे सामने उपस्थित होता है तो हम ही मुस्कुरा के कहते हैं कि सब तो ठीक है, लेकिन अंग्रेजी में हाथ तंग है, एक पेज भी अंग्रेजी में नहीं लिख सकता। यह यदि हमारे समय का सच है तो हमें इस सच को स्वीकार करते हुए इस ठगी से अब आने वाली पीढ़ियों को बचाना होगा कि हम ये कहते रहें कि तुम अपनी मातृभाषाओं में पढ़कर आगे बढ़ सकते हो। अब बहुराष्ट्रीय कंपनियां आ रही हैं, देश दूसरी तरह से खुल रहा है, सेवा के अवसर बदलेंगे। इसलिए मैं अब आपके सामने अंत में, मेरा समय हो गया है, मैं अंत में आपके सामने तीन विकल्प माध्यम भाषा के प्रस्तुत करके और आपसे अनुमति चाहूँगा। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, जो सवाल आपके मन में होंगे वो मेरा ईमेल आईडी जो रोमन लिपि में ही है उस पर भेज सकते हैं। मैं जो तीन विकल्प आपके सामने रखना चाहता हूँ, यह जो परिदृश्य है इसमें हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं अपने इस बातचीत में कि आज का जो सच है वो ये है कि आम आदमी भी अपने बच्चे को अंग्रेजी माध्यम से ही शिक्षित होते देखना चाहता है, इसीलिए वह शुल्क देकर अपने बच्चे की घेंट में घेंट लंगोट लपेट कर किताबें खरीद कर अपने आसपास के तथाकथित बेनामी संतों के नाम पर बने पब्लिक स्कूलों में भेजता है और इस उम्मीद में कि एक दिन उसके बच्चे का जीवन और जगत भी सुधरेगा, वह भी वहाँ बैठेगा जहाँ फटाफट और फाए फाए या धाएँ धाएँ अंग्रेजी बोलने वाले लोग बैठते हैं। मेरा जो पहला विकल्प है उसमें मैं यह मानता हूँ कि पहली कक्षा से पीएचडी तक अंग्रेजी को माध्यम बना दिया जाना चाहिए और सभी प्रतियोगी परीक्षाएं अंग्रेजी में ही ली जानी चाहिए। इस भ्रम में क्यों रखना है? आप कहते हैं कि आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो? और सिविल सेवा की, अरे वाह बहुत ज़रूरी है, फिर एनसीईआरटी की किताबें पढ़ लो। आईआईटी के की तैयारी कर रहे हो, सीबीएसई के पाठ्यक्रम को देख लो, माध्यम भाषा अंग्रेजी होगी। बहुत सारे लोग अब भूल गए होंगे कि कभी कानपुर, आईआईटी कानपुर में श्याम रुद्र पाठक जी ने हिंदी में अपना पीएचडी लिखा था, बड़ा हंगामा हुआ था। ये 25 साल पुरानी बात है, लेकिन इस 25 वर्षों में वो धारा कितनी आगे बढ़ी। यदि उस धारा को आगे बढ़ना नहीं है, सरस्वती की तरह विलुप्त हो जाना है, तो मैं अब उस धार को बहाए रखने में विश्वास नहीं रखता। आने वाली पीढ़ियों को सचेत करते हुए, सजग करते हुए ये कहना चाहता हूँ कि यदि इस देश में आगे बढ़ने का मार्ग अंग्रेजी से खुलता है तो आप इस मुगालते में न फंसिए कि आपके द्वारा ही आपकी भाषा का विकास होगा। भाषाएं बचेंगी, भाषा में निहित ज्ञान भी बचेगा। यदि आप वैसे स्थानों पर स्वयं कब्जा करें जहां पहुंचकर आप अपनी बात रख सकें या अपने अपनी बात मनवा सकें, उस सत्ता के तंत्र में शामिल हो सकें जहां आपकी बात सुनी जाए, जो पक्ष हिंदी और हमारी भारतीय भाषाओं का है, जब तक आप वहां स्वयं शामिल नहीं होंगे, स्वयं नहीं अपनी बात कहने और मनवाने की स्थिति में होंगे, तो ये हमें झेलना पड़ेगा कि अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, दुनिया भर की भाषा है। यदि अंग्रेजी इतनी ही ज़रूरी है तो भारत भर में या तो माध्यम भाषा अंग्रेजी को बना दीजिए, या दुनिया से जुड़ने की यह भाषा है तो हर स्थान पर एक एक ऐसे तंत्र खड़े करिए जो शुरू से लेकर विश्वविद्यालय तक अंग्रेजी से जुड़ा हो और बाकी जो शिक्षाई तंत्र बचता है वहाँ अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था हम स्थानीय भाषाओं में करें, हिंदी में करें। शर्त यह है कि ये जो अंग्रेजी माध्यमी हमारी संस्थाएं जो इस देश के खर्चे से चल रही हैं, उनकी ये नैतिक जिम्मेवारी होगी कि वे हमारे लिए उस अंग्रेजी साहित्य का अनुवाद यथाशीघ्र उपलब्ध करा दें जिसके बिना हम पंगु हो जाते हैं या भाषाई दिव्यांगों की श्रेणी में हमें शामिल कर दिया जाता है। एक दूसरा विकल्प मैं आपके सामने और रखना चाहता हूं। पहला विकल्प तो यह है जिसके पक्ष में मैं स्वयं नहीं हूं, लेकिन मैं जानता हूं कि जिस दिन यह पक्ष इस देश में रखा जाएगा उसी दिन अंग्रेजीदा वर्ग बड़े बड़े समूह समूहों में जुलूस और धरना निकालकर बड़े बड़े सेमिनार और वेबिनार आयोजित करेगा और कहेगा कि अरे फिर इस देश की भाषाओं का क्या होगा, इस देश की उस ज्ञान परंपरा का क्या होगा जो लुप्त हो जाएंगी, जो हमारी इन्हीं भाषाओं में सुरक्षित है। श्रीमान, आप अंग्रेजी में कौन सी उस ज्ञान परंपरा को सुरक्षित किए हुए हैं, सिवाय इसके कि आप कुछ लोगों को आगे बढ़ने से रोक रहे हैं भाषा के नाम पर। इसके अलावा आप कर क्या रहे हैं? इसलिए आप क्यों आने वाली पीढ़ी को फिर उस ठगी का शिकार बनाने के लिए सड़कों पर उतर आए? यही दृश्य होगा, इनके कलेजे में तेज हुक उठेगी, क्योंकि ये जानते हैं कि यदि भारत का हर व्यक्ति दुनिया के अन्य देशों की में जहां अंग्रेजी बरती जाती है, भारत का हर व्यक्ति उनकी तरह फाए फाए अंग्रेजी बोलने लगा तो उन्हें विद्वानों के सर्वोच्च शिखर पर आसीन कौन करेगा? हम अपनी देसी भाषाओं में बोल बतियाकर इस अंग्रेजीदा वर्ग को बुद्धिजीवियों का सर्वश्रेष्ठ मानने की जो गलती कर रहे हैं, यह उस मुक्ति की बेला है। और मुझे लगता है कि नई शिक्षा नीति जो आएगी वह हिंदी सहित देश की अन्य प्रादेशिक भाषाओं के पक्ष में खड़ी दिखेगी। हालांकि पहले ही एक आध बात पर ही विवाद शुरू हो गया है। मेरे एक मित्र की एक बात मुझे जो अभी याद आ गई वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। मेरे मेरा एक तमिलनाडु का रहने वाला मित्र था जो हम साथी रहते थे एक ही जगह। जब हिंदी का कुछ मामला चल रहा था दिल्ली विश्वविद्यालय में कि वहाँ कानून की पढ़ाई भी हिंदी में कराई जाए, वो स्वयं उसी संस्थान का पढ़ा लिखा था। एक दिन की चर्चा में उसने मुझे कहा कि देख ज्ञानदेव, तू हिंदी मुझ पर क्यों लादना चाहता है? मैंने कहा भाई हिंदी तुझ पर मैं क्यों लादूं? उसने कहा नहीं, हिंदी तेरी मातृभाषा है। मैंने कहा मैं नहीं, मेरी हिंदी मेरी मातृभाषा नहीं है, भोजपुरी मेरी मातृभाषा है। मैंने भी अक्षर ज्ञान विद्यालय में स्कूल में जाकर वैसे ही सीखा है जैसे तूने अंग्रेजी का रोमन स्कूल में जाके सीखा था, वैसे ही मैंने हिंदी भी सीखी और अंग्रेजी भी थोड़ी बहुत जो मिली वो सीख ली। उसने कहा कि नहीं, हमारी समझ ये है कि तुम उत्तर भारतीयों की मातृभाषा हिंदी है, जब तुम उसमें काम काज करने लगोगे तो हम अपनी मातृभाषा में काम नहीं कर पाएंगे और तुम अपनी मातृभाषा में काम करके हमसे बहुत आगे निकल जाओगे। इसलिए अंग्रेजी में तू भी अनुवाद करता है, हम भी अनुवाद करते हैं, हम दोनों अनुवादक हैं और एक ही मैदान में खड़े हैं, एक ही अखाड़े में हैं। तब हमें लगता है कि हमें तुमसे कोई डर या भय नहीं है, अन्यथा भाषा का ये डर हमारे दिमाग में सुरक्षित रहता है। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इस तरह का डर हमारे परितंत्र ने बनाया है या तैयार किया है कि उत्तर भारत भारतीयों की मातृभाषा के रूप में इसे परोस कर आप भारत देश को दो भाषाई खंडों में, हिंदी या हिंदी खंडों में बांट दें। लेकिन आप सच में सावधानी से देखें तो हिंदी भी उत्तर भारतीय लोगों की भी सीखी हुई भाषा है। हम लिपि लेकर नहीं आते, हम जैसे रोमन लिपि सीखते हैं वैसे ही देवनागरी लिपि भी सीखते हैं। वैसे ही यदि अन्य लिपियां हों जो अन्य भाषाओं की लिपियां हैं वो भी सीखी जा सकती हैं। तो यह जो विभेद है और यह जो मन बना हुआ है उसमें सब ये मानते हैं कि अंग्रेजी के साथ ये झगड़ा किसी का नहीं है। कहीं आप नहीं सुनेंगे कि अंग्रेजी का विरोध तमिलनाडु ने किया, बंगाल ने किया, पंजाब ने किया, महाराष्ट्र ने किया, सब एका हैं। तो जब एका हैं तो मेरी विनम्र प्रार्थना है कि इस बात को स्वीकार कर लिया जाए कि इस देश की माध्यम भाषा अंग्रेजी होगी, जो पहली से पीएचडी तक एक जैसी रहेगी, तभी शायद भाषिक स्तर पर हम एक जैसे भारतीयों की तैयारी कर पाएं। अन्यथा हम भाषाई दिव्यांगों को, जो दिव्यांग की कोटि में नहीं आते, उनको पैदा करते रहेंगे और भारतीय संविधान में भाषा के आधार पर विभेद न करने का आराम से लाभ उठाते रहेंगे। एक दूसरा एक दूसरा विकल्प जो मैं आपके सामने रख रहा हूं वो ये है कि हमें पहली से पांचवी तक मातृभाषा में स्थानीय भाषा में शिक्षण की व्यवस्था करनी चाहिए। अंग्रेजी एक विषय के रूप में पढ़ाई जाए पहली से पांचवी तक, लेकिन छठी से पीएचडी तक माध्यम भाषा अंग्रेजी रहे, लेकिन उसे अंग्रेजी एक विषय के रूप में अंग्रेजी न पढ़ाई जाए। मेरे कहने का मतलब है कि पहली से पांचवी तक आपने आधार दे दी मातृभाषा में, वहाँ तक उसे अंग्रेजी सिखा दी। अब छठी कक्षा से लेकर पीएचडी तक अंग्रेजी रखिए और उसके साथ साथ आप उन भाषाओं को रखिए, जैसे एक हमारी स्थानीय भाषा है, हमारी हिंदी है, संस्कृत है। अब छठी कक्षा के बाद अंग्रेजी का भाषा और साहित्य पढ़ाकर क्या करेंगे? जब भाषा में सब कुछ बढ़ता जा रहा है तो साहित्य पढ़कर हम क्या करेंगे? हम जब हिंदी माध्यम से पढ़कर आए थे तो उत्तल अवतल लेके आए थे, कनकेव कन्वेक्स हो गए, कुछ दिनों तक परेशानी रही, फिर सीखना पड़ा, मजबूरी थी, क्योंकि तब माध्यम भाषा में उत्तल अवतल के लिए कोई स्थान नहीं था, कनकेव कन्वेक्स ही था, गुणसूत्र विभाजन तो होना नहीं था। तो ऐसी स्थिति में मैं जो आपसे आग्रह कर रहा हूँ वो ये रहे कि छः से बारह तक ये तीन भाषाएं पढ़ाई जाएं। हाँ, ग्यारह बारह तक आने के बाद आप भाषाओं की कोटि रख सकते हैं। क्या हो सकता है कि एक बच्चा सिर्फ विज्ञान, कला और वाणिज्य संकाय ही पढ़े, आप भाषा संकाय अलग से क्यों नहीं शुरू करते? एक बच्चा चाहे इस, एक बच्चा क्या है, एक किशोर ये चाहता है कि वो इस देश की पांच भाषाएं सीखना चाहता है, वो दुनिया की पांच भाषाएं सीखना चाहता है, तो उसे ये अवसर दीजिए कि वो उन पांच भाषाओं को सीखे। उसके उस पाठ्यक्रम में न कहीं इतिहास हो, न कहीं फिजिक्स हो, न कहीं मैथमेटिक्स हो, न कहीं ज्योग्राफी हो, उसके पास वो पांच भाषाएं हों, विभिन्न लिपियां वो सीखना चाहता है तो सीखने दीजिए। लेकिन छठी कक्षा से लेके फिर आप आराम से पीएचडी तक की भाषा अंग्रेजी को बना के रखिए। अंग्रेजी भाषा और साहित्य पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। यह जो वक्त हमारे पास बचता है, ईश्वर ने 24 घंटे का ही समय तो दिया है हम सबको, तो यह जो समय बचता है उसमें आप त्रिभाषा सूत्र को इस तरह से लागू करिए कि संस्कृत, हिंदी और उसकी जो स्थानीय भाषा है उसके ज्ञान विज्ञान को वो उन भाषाओं के माध्यम से भी पढ़ता चले। यदि वो विज्ञान पढ़ रहा है तो उसकी भाषा की किताबें ऐसी बनाइए कि उसके परिवेश में विज्ञान की जो बातें हैं वो उसकी भाषा की किताब के माध्यम से उस तक, पुस्तक के माध्यम से उस तक पहुंच जाए। या नहीं तो एक और कठोर निर्णय इस देश को लेना होगा यदि हम अपनी भाषाओं को जीवित रखना चाहते हैं। सिर्फ इतना हम कर लें कि देश की जितनी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं सब में भाषा के नाम पर पदों का आरक्षण करके ये कहें कि 90% पद भारतीय भाषाओं के लिए सुरक्षित है, 10% पदों पर ही अंग्रेजी और अंग्रेजी दा वर्ग, वर्ग को प्रवेश दिया जा सकता है। आप विश्वास मानिए, भारत का परिदृश्य बदलने में पाँच वर्ष का वक्त भी नहीं लगेगा। भारत का परिदृश्य बदल जाएगा जब आप भाषा को उसकी रोजी से, उसकी रोटी से जोड़ देंगे। अभी भाषा से या माध्यम भाषा के रूप में हम उसकी, उसे रोजी रोटी से नहीं जोड़ पा रहे। अब बताइए, इतना अच्छा कार्यक्रम, क्या मन है हमारा, क्या मानसिकता है हमारी? इतना अच्छा गाने वाला एक बच्चा जो अभी बहुत बढ़िया गा रहा है दूरदर्शन पर, आपने भी उसे सुना होगा, नितिन, वह किसी शो में आता है, कपिल शर्मा शो में आता है, तो किस बात की चर्चा ज़्यादा होती है? वो गीत तो गाता ही है, लेकिन उसकी अंग्रेजी भी सामने परोसी जाती है। आपने कई बार देखा होगा कि कपिल शर्मा शो में कपिल शर्मा के स्वयं के अंग्रेजी नहीं जानने को किस तरह से हम रेखांकित करते हैं। कपिल शर्मा का यह शो निश्चित तौर पर दुनिया के कुछ गिने चुने शो में है और वो भी हिंदी में होते हुए दुनिया भर में एक स्थान रखता है। लेकिन हमारा मन क्या कहता है? ये जो भारतीय मन है, उस भाषा को सम्मान देने के बजाय हम उसे बार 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 यह सिखाते और बताते हैं कि देख, तेरी अंग्रेजी अच्छी नहीं है। इसलिए उस शो में आने वाले जो दूसरे लोग हैं उनकी भी अंग्रेजी की बड़ी महिमा गाई जाती है। आपने वो एपिसोड भी शायद देखा होगा जिसमें भज्जी और वीरेंद्र सिंह सहवाग आए थे, उन्होंने भी अपने उस संस्मरण को साझा किया। दुनिया के का बेहतरीन क्रिकेट खेलने वाला, उससे भी आप ये अपेक्षा करते हैं कि उसे भी अंग्रेजी ही आनी चाहिए। उसकी पंजाबी हरियाणवी पर इतराने का वक्त और हौसला हमारे देश के पास नहीं है। नितिन जो इतना अच्छा गीत गाता है, क्या उसकी हिंदी, उसका, उसके शास्त्रीय संगीत का ज्ञान उसे सफल करने के लिए, उसे आगे बढ़ने देने के लिए में के लायक नहीं है? लेकिन आप सब जानते हैं कि भारतीय फिल्म हो या भारतीय विज्ञापन उद्योग हो, ये सब का सब, ये सभी पर्दे के पीछे अपना काम अंग्रेजी में ही संचालित करते हैं। इसलिए अंत में मैं पहले एक बात, एक लेख मैंने लिखा जिसमें मैंने ये लिखा था कि मैंने गांधी जी के एक वक्तव्य को उद्धृत किया था जिसमें उन्होंने पाँच जुलाई 1928 को उन्होंने ये लिखा था कि मैं यदि तानाशाह होता तो आज ही विदेशी भाषा में शिक्षा का दिया जाना बंद कर देता, सारे अध्यापकों को स्वदेशी भाषाएँ अपनाने को मजबूर कर देता, जो आनाकानी करते उन्हें बर्खास्त कर देता, मैं पाठ्यपुस्तकों के तैयार किए जाने का इंतजार न करता। आज से 20 साल पहले किसी लेख का समापन मैंने गांधी जी के इस वक्तव्य के साथ किया था, तो मेरे मित्र ने उस समय मुझे आगाह किया था कि देखो, गांधी जी जानते थे कि यह देश आज़ाद होगा। वे स्वयं तानाशाह नहीं थे और यहाँ कोई तानाशाह आने वाला नहीं। उसकी अंतिम पंक्ति में मैंने लिखा था कि मैं ऐसे तानाशाह की प्रतीक्षा में आज भी हूँ। उसने कहा था कि क्षमा करो, ऐसा न तो कोई तानाशाह तानाशाह आने वाला है जो आराम से भारतीय भाषाओं के पक्ष में यह निर्णय ले दे, लेकिन मैं अपने स्थान पर आज भी अडिग हूँ। अपने समय के सच को स्वीकार करते हुए भी कि जीवन रक्षक दवाएँ अंग्रेजी दवाखानों में मिलती हैं, मैं माध्यम भाषा के रूप में हिंदी सहित अन्य भारतीय भाषाओं को पुष्पित पल्लवित होते हुए देखना चाहता हूँ। इसी आग्रह के साथ मैंने तीन विकल्प आपके सामने रखे हैं, इस पर मनन करिए, चिंतन कीजिए, मुझे भी कुछ सिखाइए ताकि मैं स्थिर हो सकूँ। पहला स्वरूप वो है जिसमें मैं कहता हूँ कि माध्यम भाषा के रूप में हमें पहली कक्षा से लेकर और पीएचडी तक अंग्रेजी माध्यम को स्वीकार कर लेनी चाहिए, क्योंकि कई स्कूलों में पहली कक्षा में अंग्रेजी है तो पीएचडी में भी अंग्रेजी है। मैंने पहले भी आपसे जिक्र किया, किसी देश के इस विश्वविद्यालय में हिंदी का शोध प्रबंध अंग्रेजी में जमा करना पड़ता है, जो हमारा गुवाहाटी विश्वविद्यालय है। ऐसे तमाम स्कूल हमारे आसपास भरे भरे पड़े हैं आज भी, जहाँ के बच्चे ये लिखते हैं 500 से हज़ार बार कि I will not talk in Hindi, always talk in English. यदि यही हमारे समय का सच है तो हमारे पहले विकल्प को मानना चाहिए, अन्यथा दूसरे विकल्प की ओर जाना चाहिए, और नहीं तो तीसरे विकल्प के रूप में माध्यम भाषा को सीधे सीधे रोटी से जोड़ देनी चाहिए ताकि इस समस्या का समाधान हो जाए। आपका बहुत बहुत आभार। कुछ समय मैंने ज़्यादा लिया इसलिए आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ, और भाई सोमू का बहुत बहुत आभार कि आज उन्होंने मुझे अपने भोगे हुए यथार्थ को आपके साथ साझा करने का मौका दिया। लेकिन अंत में एक बार फिर आपसे मैं क्षमा चाहता हूँ कि मेरी किसी बात से आपको तकलीफ़ पहुँची हो तो मुझे क्षमा कीजिएगा। मैं आपसे बातचीत करते हुए ये कहता रहा हूँ कि मैं अपने हिस्से का सच बयान करता हूँ। अभी मुझमें इतनी शक्ति नहीं आई कि मैं आपके हिस्से का सच भी बयान कर सकूँ, लेकिन वास्तविकता यही है कि हम में से हर कोई अपने अपने हिस्से का सच बयान करने में ज़्यादा सक्षम होता है। मैंने भी अपने हिस्से का सच बयान किया, जो भोगा जैसा भोगा वैसा आपको बताया। गांधी जी की सत्य के प्रयोग को मैंने अपनी, अभी तो लॉकडाउन आया है ना, जीवन में हम लोगों को भी एक लॉकडाउन या एक विश्राम का समय मिलता था जब हम बोर्ड की परीक्षा पास, बोर्ड की परीक्षा देकर और उसके परिणाम की प्रतीक्षा करते होते थे। उस समय मैंने सत्य के प्रयोग को पढ़ा था और साथ ही साथ तिलक के जी के गीता रहस्य को भी। मुझे लगता है कि यदि आने वाले दिनों में मुझे कुछ कहना पड़ा तो मैं तो अपने इन्हीं प्रयोगों को, हिंदी के प्रयोग की ही को ही अपनी आत्मकथा मानने की एक तरह से कह लीजिए कि गलती ही करूँगा, क्योंकि इस देश में फिर उसका पाठक वर्ग कहाँ से आएगा। फिर भी आपका बहुत बहुत आभार और इस उम्मीद के साथ कि आप इन विषयों पर चिंतन मनन करेंगे और मुझे भी रास्ता दिखाएंगे। हो सकता है कि मेरा यह वक्तव्य एक पक्षीय हो और मेरे अनुभव, जो मेरे व्यक्तिगत अनुभव हैं, उनसे इसमें कुछ कटुता आ गई हो, लेकिन मैं इस वाकया के साथ आपसे विदा लेता हूँ कि हमारे समय का जो सच है उस सच को स्वीकार करने से इनकार मत कीजिए। जो सच हमारे आसपास पसरा हुआ है, यदि आपके हमारे बच्चे घरों में बैठकर यह वाक्य लिख रहे हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि उन्हें उनकी भाषा सीखने से रोकने में इस उनके तथाकथित पब्लिक स्कूलों का, जिसे आप मोटी फी देते हैं और जिनके बोर्ड पर लिखा रहता है एफिलिएटेड टू सीबीएसई या उसके ठीक पहले ए ऑब्लिक एफ यानी applied for affiliated to CBSE, और वो इस नाम पर हमें आपको अपने दायरे में शामिल करता है। मैं दावे से कह सकता हूं कि इन स्कूलों में अपने बच्चों का दाखिला दिलवाने वाले लोग सिर्फ ये जानते हैं कि उनका बच्चा यहाँ से अंग्रेजी सीख कर निकलेगा, वो ये नहीं जानते कि उस स्कूल की पाठचर्या क्या है, उस स्कूल में किस तरह की शैक्षिक सहशैक्षिक गतिविधियाँ चलती है। वो ये नहीं जानते कि इस स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षकों का चरित्र और उनकी शैक्षणिक योग्यता क्या है। इसलिए हम अपने आसपास पसरे हुए सच को स्वीकार करें, उसे देखें और आने वाली पीढ़ी को आंख खोलने की आंख खुले इसके लिए उसका उपयोग करें, उससे उसका आंख बंद न रहने दें। तो मेरे तीन विकल्प आपके पास और उस पर सोचने का समय अब आपका समय शुरू होता है अब और मेरा समय अभी समाप्त होता है। मैं अपनी वाणी को यहाँ आप सबके साथ इस आभार के साथ कि आपने इतनी देर मुझे सुना। सबके पास बहुत आवश्यक कार्य हैं इस समय भी, जबकि हम लॉकडाउन में हैं, बावजूद इसके कई तरह के कार्य हमें करने हैं। तो इसलिए आज की बातचीत यहीं। किसी मित्र ने पूछा है कि अंग्रेजी बोलना स्टेटस सिंबल है, बिल्कुल मैं इसे स्वीकार करता हूं, क्योंकि भाषा अपनी भाषा छोड़कर अंग्रेजी की तरफ बढ़ना, इसे मैंने स्वयं भी कई जगह अनुभव किया है। जब हमारे कई हिंदी के पत्रकार मित्र जो ढलती शाम और चढ़ती रात को थोड़ी बहुत अंग्रेजी बोल लेते हैं तो उनके चेहरे पर जो गर्व का बोध या गौरव दिखाई देता है वो कमाल का होता है। तो मैं निश्चित तौर पर आपके इस आपकी इस बात से सहमत हूँ कि यह भाषा हमें विशिष्टता प्रदान करती है, इसलिए मैंने आपके सामने तीन विकल्प रखे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। और अब मुझे विदा आज्ञा दीजिए। सोमू जी से मैं विशेष आग्रह करता हूं कि मुझे अब अनुमति दें। ये चर्चा एक तरह से यह चर्चा की शुरुआत है, क्योंकि यह न तो पाठोपयोगी है, न परीक्षोपयोगी है, न पाठ्यक्रम उपयोगी है। शिक्षा का माध्यम भाषा तो हमारे शिक्षा शास्त्र के पाठ्यक्रम का एक इतना छोटा हिस्सा है जिस पर एक सवा घंटा हमने लगाकर मैं कैसे कहूँ कि अन्याय किया है। मेरा लोभ तो था कि मैं आपके साथ न्याय करूँ, इसलिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
हो गया। हो गया। आप ज़्यादा से ज़्यादा बोलो।